गुजरात और Himachal Pradesh विधानसभा चुनावों के साथ ही पाँच राज्यों की छह विधानसभा और मैनपुरी लोकसभा के सीट के नतीजे भी घोषित हो गए। सुबह आठ बजे मतगणना शुरू हुई और देर शाम तक अधिकांश सीटों के परिणाम सामने आ गए। तो कहां किसे मिली जीत और किसे हार, देखते हैं ये रिपोर्ट। गुजरात और Himachal Pradesh के चुनाव परिणाम सामने आ चुके हैं। Himachal Pradesh में रिवाज बरकरार रहा तो गुजरात में BJP ने सभी पुराने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। राज्य की एक सौ बयासी सीटों में देर शाम तक घोषित नतीजों में BJP को एक सौ बावन सीटों पर जीत मिल चुकी थी, जबकि चार सीटों पर पार्टी बढ़त बनाए हुए थी। गुजरात में उन्नीस सौ पिचासी में कांग्रेस ने सबसे ज्यादा एक सौ उनचास सीटें जीती थी, जो रिकॉर्ड आज BJP ने तोड़ दिया। परिणामों में कांग्रेस को 15 सीटों पर जीत मिल चुकी है, दो सीटों पर कांग्रेस बढ़त बनाए हुए थी, आपको चार सीटों पर जीत मिली और एक पर वो आगे चल रही थी। और ये संकेत मिल रहे हैं कि 12 दिसंबर को नई सरकार का शपथ ग्रहण होगा। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भूपेंद्र पटेल सीएम पद की शपथ लेंगे। BJP प्रदेश अध्यक्ष सीआर पाटिल ने कहा कि शपथ ग्रहण में पीएम मोदी और अमित शाह मौजूद रहेंगे। गुजरात में BJP ने जबरदस्त जीत हासिल की तो हिमाचल में उसे उतना ही करारा झटका लगा है। BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा के गृह राज्य में पार्टी को करारी हार मिली है। राज्य की जनता ने पांच साल बाद सरकार बदलने के रिवाज को बरकरार रखा है। राज्य की अड़सठ सीटों में से कांग्रेस को अड़तीस सीटों पर जीत मिल चुकी है, दो पर पार्टी बढ़त बनाए हुए है, जबकि BJP के खाते में चौबीस सीटें जा चुकी हैं। एक सीट पर BJP आगे चल रही थी। निर्दलीय उम्मीदवार तीन सीटें जीत चुके हैं। बहुमत मिलने के बाद अब कांग्रेस ने हिमाचल में सरकार बनाने की तैयारियां शुरू कर दी थी। साथ ही BJP से अपने विधायकों को बचाने की कोशिश में भी पार्टी जुट चुकी है। उन्हें सेफ हाउस में भेजा जा सकता है। सरकार बनाने का दावा पार्टी जल्द ही कर देगी। पार्टी जल्द ही विधायक दल की बैठक बुलाएगी। विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और BJP एक एक राज्य में जीतने में कामयाब रही, यानी सत्ता का मुकाबला BJP और कांग्रेस के बीच बराबरी पर छूटा है। db live ki report.